जिसे विचारा वही चमतकार बन गया। ना जाने कौन सा करिश्मा है आपकी नजरों में भगवन, आपने जिसे समवारा वही गुलजार बन गया। चारे शिरिमत विजे नित्यानन सुरीश्वर्जी महराज तब चक्रवर्ती शिरिमत विजे बसं सुरीजी महराज बोले भाबा शिरिमत विजे जयानन सुरीश्वर्जी महराज ठाना ग्यारा एवं साद्वी रतना प्रगुना शिरीजी महराज आदी ठाना चार जी के पाव चर्णों में कोटिश कोटिश वंदन नमस्कार करते हुए हम हार्दिक सुकसाता पूछते हैं आज हमारे लिए परमसो भाग्य का विश्य है कि शिरिशांति दास जगमिंदर जैन, म्यंक जैन, मुनीश जैन, जीरवालों की विंती पर ध्यान, ज्यान, धरम, तप, सैयम, त्य की मूरत का आग्मन हमारे निवास पर हुआ है शाहिद बहुत बड़े पुन्य कर्पों का उपारजन हमारे पिता शिरिशंगमिंदर जी ने किया है या उनकी गुरु बगवन्तों के चर्णों में अगात श्रद्द भक्ती है कि ये सुभाग्यशाली दिन हमारे परिवार क पल के बिचाय बैठा था और इनके आग्मन से आज ये सपना साकार हुआ है आज हमारे लिए दोरी खुशी का भी अफसर है क्योंकि आज आज आचारे भगवन का 51वा दिक्षा जियनती पावन दिवस भी है मैं पावन गुरुदेव अचारे भगवन शिरिनित्यनन सुरिश्वर्जी महराज को दिक्षा दिवस की समस्त परिवार व जैन समाज की तरफ से लाख लाख बदाई देती हूँ ववंदन नमासकार करती हूँ गुरुदेव तो हमारे लिए भगवान स्वरूप है वजिनके नेत्रित्व वपावन आशिर्वाद से हमें धर्म का स्वरूप मिलता है से हमारी यही प्रार्थना है कि यह आशिर्वाद हम सर्पर ऐसे ही बना कर रखें मैं पूरे परिवार सर्प्ष्री जगमिंदर जेन सविता जेन मनोज जेन शालिनी जेन अंकुर जेन गितांजली जेन म्यंक जेन रिचा जेन मनीश जेन इशा जेन की तरफ से सभी पावन गुरुदेवों का वंदन वा अभिननन करती हूँ अंत में अपने शब्दों को विराम देते हुए बस यही कहूंगी चाहे कितने भी कांटे हो राहों में फूलों का बिचोना हो जाता है फूलों का बिचोना हो जाता है मुश्किलों का पहाड भी आए तो बौना हो जाता है आप तो पारस हो गुरुवर जिसे भी चूलो वो लोहे से सोना हो जाता है धन्यवाद